Welcome back guys to another new video. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं दुनिया की top 10 सबसे महंगी बाइक्स की। इंडिया का टू व्हीलर मार्केट दुनिया का सबसे बड़ा मार्केट है और इंडिया के साथ साथ ही पूरी दुनिया में बाइक के शौकीन भरे हुए हैं, जो कि महंगी से महंगी और ज़्यादा से ज़्यादा तेज चलने वाली बाइक्स को चलाना पसंद करते हैं। लोगों की इन्हीं डिमांड को पूरा करने के लिए हर कंपनी महंगे से महंगी और ज़्यादा से ज़्यादा तेज चलने वाली बाइक्स बनाती रहती है। दुनिया में सस्ती से सस्ती और महंगी से महंगी बाइक्स आती है और आपको जानकर हैरानी होगी कि दुनिया की सबसे महंगी बाइक 90 करोड़ की कीमत को भी पार कर जाती है। इसीलिए इस वीडियो में आज हम दुनिया की सबसे 10 महंगी बाइक्स के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। 10वें स्थान पर आती है डुकाटी कंपनी के द्वारा बनाई गई Ducati Testa Stretta NCR Macchia Nera concept. Ducati की यह बाइक डुकाटी की ही 916 बाइक पर आधारित है। इस बाइक में आपको कार्बन फाइबर बॉडी के साथ टाइटेनियम साइलेंसर मिलता है। इस बाइक में कंपनी के द्वारा 1000 सीसी का V-twin engine दिया गया है, जो कि 200 हॉर्स पावर प्रोड्यूस करता है। इस बाइक की टॉप स्पीड है 325 किलोमीटर पर आवर और इस बाइक की केवल 50 यूनिट्स ही बनाई गई थी और इस बाइक की कीमत है 1,84,00,000 रुपए। 9वें स्थान पर आती है डुकाटी की ही दूसरी बाइक Ducati Desmosedici D16 RR NCR M16। इस बाइक को डुकाटी के द्वारा 2006 में लॉन्च किया गया था और यह बाइक डुकाटी की डेस्मोसेडिक GP6 पर आधारित है। इस बाइक में आपको 989 सीसी का इंजन मिलता है, जो कि 200 से ज्यादा हॉर्स पावर प्रोड्यूस करता है। यह बाइक 321 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से भी तेज दौड़ सकती है और इस बाइक की केवल 100 यूनिट्स ही बनाई गई थी और डुकाटी कंपनी के द्वारा इस बाइक का इस्तेमाल मोटो जीपी वर्ल्ड चैंपियनशिप में किया गया था और इस बाइक की कीमत है 1,90,00,000 रुपए। नंबर 8 पर आती है Ecosse FE TI XX titanium series. इस बाइक को कंपनी के द्वारा 2007 में लॉन्च किया गया था। इस बाइक की बॉडी को टाइटेनियम और कार्बन फाइबर के द्वारा बनाया गया है। इस बाइक में आपको 2409 सीसी का इंजन देखने को मिलता है, जो कि 228 PS तक की पावर प्रोड्यूस करता है। इस बाइक में भी कंपनी के द्वारा टाइटेनियम साइलेंसर दिया जाता है और इस बाइक की कीमत है 2,46,00,000 रुपए। नंबर 7 पर आती है Dodge Tomahawk V10 super bike. पहली बार देखने में आपको यह एक 4 व्हीलर बाइक लगेगी, लेकिन असल में यह एक 2 व्हीलर बाइक ही है। इस बाइक में आपको एक 10 सिलेंडर इंजन देखने को मिलता है, जो कि 500 हॉर्स पावर प्रोड्यूस करता है। इस बाइक की बॉडी को बनाने के लिए कार्बन फाइबर का इस्तेमाल किया गया है। कंपनी का दावा है कि यह बाइक 650 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से भी तेज दौड़ सकती है और आपको जानकर हैरानी होगी कि यह बाइक 0 से 100 तक की रफ्तार को केवल 2 सेकंड में ही अचीव कर लेती है। इस बाइक की कीमत की बात करें तो इस बाइक की कीमत है 4,51,00,000 रुपए। नंबर 6 पर है हार्ले डेविडसन कॉस्मिक स्टारशिप। यह एक कस्टम बिल्ट मोटरसाइकिल है, जिसे साइंस फिक्शन और फ्यूचरिस्टिक फिल्मों से प्रेरित होकर बनाया गया है। इस बाइक में आपको twin turbocharge V twin engine देखने को मिलता है, जो कि 1500 हॉर्स पावर प्रोड्यूस करता है।
और यह बाइक 0 से 100 तक की रफ्तार को केवल 2.5 सेकंड्स में ही अचीव कर लेती है। इस बाइक में आपको एक LED headlight, infotainment system और एक इनबिल्ट एयर कंप्रेसर मिलता है, जिससे आप अपनी बाइक्स के टायर को हर समय फुलाए रख सकते हैं। और इस बाइक की कीमत है 12 करोड़ 30 लाख रुपए। इंडिया में अब होंगे आईफोन बहुत ही सस्ते, कैसे जानने के लिए आई बटन पर क्लिक करो और जाओ देखो। इस लिस्ट में नंबर 5 पर है BMS Nehmesis. इस बाइक की बॉडी को बनाने में टाइटेनियम, कार्बन फाइबर, डायमंड और गोल्ड का इस्तेमाल किया गया है। इस बाइक में कंपनी के द्वारा 2000 सीसी का इंजन दिया गया है। और इस बाइक की खास बात यह है कि इस बाइक में आपको साइड स्टैंड देखने को नहीं मिलता। यह बाइक इतनी नीची है कि आप इसे ऐसे ही झुकाकर खड़ी कर सकते हैं। और यह बाइक 321 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार तक दौड़ सकती है। यह एक लग्जरी बाइक है जिसकी कीमत है 24 करोड़ 60 लाख रुपए। नंबर 4 पर है हिल्डेब्रांड और वुल्फ मूलर। यह दुनिया की पहली बाइक है जिसे 1894 से 1897 के बीच बनाया गया था। इस बाइक में आपको 1489 सीसी के साथ 360 degree 2 cylinder water cooled 4 stroke engine देखने को मिलता था। उस समय ऐसी 200 बाइक्स ही बनाई गई थी और यह बाइक 56 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से दौड़ सकती है। और इस बाइक की कीमत की बात करें तो 2013 में एक नीलामी में इस बाइक को 3.5 मिलियन डॉलर्स में बेचा गया था, जो कि आज के समय में इंडियन रुपीस में 28 करोड़ 70 लाख रुपए होते हैं। नंबर 3 पर आती है इकोसे की ही दूसरी बाइक इकोसे ES1 spirit. यह एक रेस बाइक है जिसे बनाने में टाइटेनियम, कार्बन फाइबर और मैग्नीशियम का इस्तेमाल किया गया है। इस बाइक में आपको 2.4 लीटर V8 engine देखने को मिलता है, जो कि 200 हॉर्स पावर प्रोड्यूस करता है। और इस बाइक की हैरान करने वाली बात यह है कि किसी परफेक्ट ड्राइवर को भी इसे चलाने के लिए पहले 2 हफ्ते की ट्रेनिंग लेनी पड़ती है। और यह बाइक 350 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से दौड़ सकती है। और इस बाइक की कीमत है 29 करोड़ 51 लाख रुपए। नंबर 2 पर आती है AJS के द्वारा बनाई गई 1949 E90 AJS Porcupine. 1949 में इस बाइक को एक रेस बाइक के रूप में विकसित किया गया था। इस बाइक में कंपनी के द्वारा 500 सीसी का इंजन दिया जाता था, जो इस बाइक को 241 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार तक दौड़ा सकता था। और उस समय ऐसी केवल 100 बाइक्स ही बनाई गई थी। और इस बाइक की कीमत है 57 करोड़ 39 लाख रुपए। और दुनिया की सबसे खतरनाक, पावरफुल और सुरक्षित गाड़ी को देखने के लिए आई बटन पर क्लिक करो और जाओ देखो। इस लिस्ट में नंबर 1 पर आती है Neiman Marcus limited edition fighter. इस बाइक को हीरे से जड़े फ्रेम से बनाया गया है और इस बाइक में गोल्ड प्लेटेड V-twin engine का इस्तेमाल किया गया है। इस बाइक में आपको एक कस्टम मेड सीट भी देखने को मिलती है, जिसे मगरमच्छ की खाल से बनाया गया है। यह बाइक 0 to 100 की स्पीड को लगभग 3 सेकंड में अचीव कर लेती है। यह बाइक केवल 9-10 का ही एवरेज देती है और इस बाइक की टॉप स्पीड है 305 किलोमीटर प्रति घंटा और इस बाइक की केवल 45 यूनिट्स ही बनाई गई थी। इस बाइक की कीमत है 11 मिलियन डॉलर्स, जो कि इंडियन रुपीज में 90 करोड़ 17 लाख रुपए होते हैं।
अगर आपको पैसे की परवाह नहीं है तो आप इनमें से किसी भी बाइक को ले सकते हैं, लेकिन अगर आपका बजट कम है और आपको एक सबसे अलग दिखने वाली बाइक के साथ थोड़ी फ्यूचरिस्टिक बाइक चाहिए तो आप बैंडिट 9 कंपनी की the super marine bike ले सकते हैं, जिसमें आपको 270 degree crank angle parallel twin engine देखने को मिलता है। इस बाइक को बनाने में टाइटेनियम का इस्तेमाल किया गया है और कंपनी के द्वारा इस बाइक के दो मॉडल बनाए गए हैं, जिसमें एक में आपको 900 सीसी और दूसरे में आपको 1200 सीसी का इंजन देखने को मिलता है। इस बाइक में आपको इलेक्ट्रॉनिक फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम देखने को भी मिलता है और इस फ्यूचरिस्टिक जैसे दिखने वाली बाइक को आप मात्र 24,60,000 रुपए में खरीद सकते हैं। Welcome Aarav Verma to our channel.